Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली worksheet नंबर 1 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है मैथ्स। बेटा अभी तक जो आप worksheet कर रहे थे वो 6 to 8 के लिए थी, सबकी सेम worksheet आ रही थी, लेकिन अब से आप दो worksheet करेंगे। एक तो 6 to 8 की जो कॉमन worksheet है सबकी, इसके अलावा एक worksheet आप अपने सब्जेक्ट की और अपने क्लास की करेंगे जिसमें आपका सिलेबस दिया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. बेटा ये worksheet 8 सितंबर 2020 की है। तो अगर आपने आज की मेरी दूसरी worksheet नहीं की है बेटा, तो आप मेरा video देख के वो worksheet भी कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं worksheet में क्या दिया गया है। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चे, तो प्लीज़ मेरा channel सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखिए, let's know the numbers. Natural numbers. The number which are used to count the articles are called natural numbers. वो नंबर जिनसे हम क्या करते हैं, किसी भी आर्टिकल को काउंट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं बेटा, नेचुरल नंबर। जैसे कि मान लो 3, 4, 7, 8, 9, ये सब क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं, जिनसे हम कोई भी काउंटिंग करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, natural numbers. Whole numbers. When we edit 0 in natural number we get the whole number. जैसे कि 0 1 2 3 4, जब हम जो नेचुरल नंबर्स दिए गए थे हमें यहाँ पर, उनमें अगर हम 0 ऐड कर देते, जैसे कि 0 4 6 7 9, अगर हम उनमें 0 ऐड हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, whole number. Integers. When we include negative natural numbers with the natural numbers, these are called integers. मतलब कि जब जैसे कि यहाँ पे देखो ये नंबर तो हमारे पास क्या हो गए थे, नेचुरल नंबर्स, इसमें 0 ऐड हो गया तो ये क्या हो गया, होल नंबर। और जब इसके अंदर नेगेटिव नंबर भी इंक्लूड हो जाते हैं तब उसे हम क्या कहते हैं, इंटीजर। तो जैसे कुछ भी लिख दीजिए बेटा, ये जो माइनस में दिए गए हैं ये नेगेटिव इंटीजर्स होते हैं, और जो यहाँ पे दिया गया है ये क्या हो जाते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, नेगेटिव ही लिख देते हैं, माइनस टू, माइनस सेवन, माइनस एट, हमें 5 बताने हैं ना, यानी 5, माइनस सिक्स और माइनस थ्री। ठीक है, ये क्या हो जाएंगे, 5 इंटीजर्स हो जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्या दिया गया है। When we divide the one integer by the inter, in, sorry, when we divide one integer by the another integer, when we get a number which are not integer. क्या कह रहा है, जब एक इंटीजर से अनदर इंटीजर को डिवाइड किया जाता है तो उसे हम क्या नहीं कहते, इंटीजर नहीं कहते। To write such as number we need help to integer, these number are called rational number. ऐसे नंबर्स को हम क्या कहते हैं, रैशनल नंबर। जब किसी एक नंबर से दूसरे नंबर को डिवाइड किया जाता है तो ऐसे नंबर्स को हम क्या कहते हैं, रैशनल नंबर। जैसे कि 3 डिवाइडेड बाय 5 या 4 डिवाइडेड बाय 2, Six divided by seven. तो कोई भी नंबर जब दो नंबर्स को डिवाइड किया जाता है तो ऐसे नंबर को हम क्या कह देते हैं, rational number. Rational number can be represent by the form of P Q. तो यहाँ पे सिक्स क्या हो जाएगा, पी, और क्यू क्या हो जाएगा, सेवन। तो पी क्यू के फॉर्म में ये क्या किए जाते हैं, रिप्रेजेंट किए जाते हैं। When P and Q are not, when P and Q are integer and Q can never be equal to zero. Q क्या नहीं हो सकता, जीरो के इक्वल नहीं होगा। अगर हम टू डिवाइडेड बाई जीरो कर देंगे तो बेटा टू की वैल्यू सिर्फ टू ही हो जाएगी, ठीक है। तो जो क्यू है वो क्या नहीं हो सकता, जीरो यहाँ पे नहीं हो सकता। So one by five, three by seven, five by eight and seven by eight is a rational number. The form the given number below, put them in the specific number group. यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है बेटा, यहाँ बॉक्सेस दिए गए हैं, इन नंबर्स को स्pe-, जो स्पेसिफिक कॉलम है उसमें हमें फिल करना है। तो फर्स्ट लिखते हैं नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर देखिए कौन कौन सा है, वन, फोर, सेवन, एट, एटीन, ये सब क्या है, नेचुरल नंबर। अब हम होल नंबर की बात करते हैं तो बेटा ये नंबर भी क्या है, होल नंबर भी है। वन, फोर, सेवन, एट, एटीन, ये क्या है, होल नंबर भी है। उसके बाद हम करते हैं इंटरजेट। इंटरजेट में क्या आते हैं, माइनस, जैसे minus four, minus five, minus seventy two, ठीक है। इसके अलावा बेटा हम one, four, seven, eight, eighteen भी इसमें काउंट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम यहाँ ये लिख देते हैं माइनस फाइव, माइनस फोर और माइनस सेवेंटी टू। अब हम करते हैं रैशनल नंबर। रैशनल नंबर क्या होंगे बेटा, देखो माइनस थ्री बाई सेवन, जो भी डिवाइडेबल नंबर होता है, जो डिवीजन में दिया जाता है, उसे हम क्या करते हैं, rational number. Four by nine, minus three by five, three by two, nine by four और एट बाई नाइन, ये सब क्या आ जाएंगे बेटा, रैशनल नंबर आ जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write any five rational number. कोई भी फाइव रैशनल नंबर लिख दीजिए, बट क्यों क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, तो कुछ भी लिख देते हैं हम, six by two, eight by nine, four by three, seven by nine और फाइव बाई थ्री, कुछ भी रैशनल नंबर। ये क्या है, सबके सब रैशनल नंबर हैं। तो बेटा आज की worksheet complete होती है। worksheet complete करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.